हलो एब्रिवान, वेल्कम बैक तो माई चैनल, गाई एक और यू रिडिंग के साथ मैं आ गई हूँ, कैसे हैं आप सब, I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं र अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं, तो अभी जो रिडिंग करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगो के लिए जानेंगे, कि आपकी लव लाइफ में नेक्स्ट क्या आ रहा है, वर इस कमिंग नेक्स्ट इन यॉर लव लाइफ, तो अभी इस सिचुएशन जैसी भी चल रही है, नेक्स्ट क्या होने वाला है, इस पर हमारा फोकस रहेगा, तो जल्दी से रिडिंग को स्टार् आप देख सकते हैं, हो सकता है, आपकी हेल्प हो जाए, और अगर आपको अपने लिए परस्नल रिडिंग बुक कराना है, तो इसका भी ऑप्शन है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा इंस्ट्रिग्राम आइडी का लिंक मिल जाएका, वहाँ पर 8 of swords, 10 of wands, page of cups, 2 of swords, knight of pentacles, 9 of swords, 8 of pentacles, strength and four of pentacles and page of swords. एंड यहां से टावर है perfect और क्या ही कहा जा सकते हैं इन कार्ण को देखते हैं okay यहां से भी चेक कर लेते हैं इंगाँ okay we have one card here give your relationship a chance मैं इसको यहां रखते हूं forgiving and learning एक और ले लेते हैं forgiving and learning let's go off control issues ठीक है कुछ कार्ट जा रहे हैं आपके लिए देखो आपकी लव लाइफ में चीजे ठीक तो चल नहीं रही है एक हार्मनी situation नहीं है ठीक है यह तो आपको भी पता है क्योंकि आप इस situation को देख रहे हो तो यहां पर कार्ट भी ऐसे ही आया है like problems है difficulties है burden है यहां पर बहुत से responsibilities का that is why यहां पर scenario थोड़ा सा ऐसे दिख रहा है complicated सा जो भी है फिर भी आप दोनो manifest करते हुए दिख रहे हो इस connection को overthinking बहुत चल रही है बहुत सोचते हो that is why you are trapped in some situations और यह negative situation overthinking सबसे ज्यादा लेकर आती है जो कि आपके साथ हो रहा है confused भी हो रहे हैं इस connection में यह move on कर लें इस तरीके से बट कुछ है जो आपके connection को न control कर रहा है अब आप यह समझ लीजे बुरा time है या फिर आपका कुछ karmic due है जो आप pay कर रहे हो इसको अभी ठीक है लेकिन एक चीज़ यहां दिख रही है जो अच्छी है वो यह है कि आप एक दूसरे को माफ भी कर रहे हो आप दुनों को एक दूसरे के जो भी कमिया हैं खोबिया हैं वो दिखती है time की according और फिर आप उसी के according एक दूसरे को adjust भी करते हो एक दूसरे के लिए तो यह process इतना असान नहीं होता कि एक दूसरे को एक दूसरे के लिए adjust कर रहे हैं इसमे time लगता है ठीक है वो energy बनने में time लगता है that is why माफ कर लेते हो सीख लेते हो कुछ ना कुछ एक दूसरे से और फिर इस connection को chance देते हो तो process तो चली रहा है आपका लेकिन अभी harmony situation stage नह तो नहीं है इस time तो नहीं दिख रही है तो next जो भी है आप दूसरे को माफ करकर आगे ही बढ़ोगे connection को chance दोगे और जो भी control करता है आपके connection को वो naturally ही solve होंगे चीजे आपके force करने से कुछ नहीं होने वाला ठीक आपको थोड़ा सा patience भी रखना पड़ेगा और divine के order का time ज करना पड़ेगा ठीक है judgment का वेट करना पड़ेगा आपको तो next क्या है situation अगर हम next seven days भी ले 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 तो यही situation बनी हुई है और आपको थोड़ा strength रखने के जरूरत है अपने work पर focus करने के जरूरत है क्योंकि आपके love life में जितने भी issues आ रहे हैं वो naturally solve होंगे unfold होंगे and then you can take action ठीक है तो घबराओ मत परिशान भी मत हो कभी कभी surrender भी कर देना चाहिए जो कि आप लोग करते भी आई नो पर अभी situation कुछ ऐसी ही दिख रही है दीरे दीरे solve हो जाएगी और time भी अच्छा आ रहा है ठीक है बहुत अच्छा time शुरू हो चुका है आथ से ही और यह स् manifest कर सकते हो जितने affirmations बोल सकते हो आप बोलो आपको देखना यह issues भी खतम होंगे आप एक दूसरे को इसी मन्त में माफ भी कर दोगे और इसी connection को आप chance भी दे दोगे एक और अप दोनो एक दूसरे को chance भी दे दोगे ठीक है कि हमें इस connection में आगी बढ़ना है हमें सब कुछ ठीक करना है इस तरहे कैसे तो आप patience रखकर manifest करो affirmations बोलो अपने work पर focus रखो यह सारे काम बीजिये आप spiritual maturity love देखो आप अपने maturity यह जो spirituality है आप day by day आगे बढ़ रहे हो और जितना spirituality में आगे बढ़ रहे हो दोनों जितना समझ पा रहे हो इस connection की chance भी देंगे it's okay manifest कीज़े आपके लिए यही guidance है कि आप manifest कीज़े अपने maturity पर अपने जो भी आपका अपने अपने लिए rules regulations बनाए उस पर focus कीज़े divine आपके साथ है divine आपको रास्ता दिखा रहे हैं ऐसा लग रहा है जैसे आप बहुत secure है आपको हर चीज की directions मिल रही है through divine divine की तरफ से तो पूरी पूरी help मिल रही है और यहां पर भी आपके लिए यही काड़ा है manifestation तो manifest करो affirmations बोलो this is very powerful month for all of you guys इसमें आप जितना manifest करोगे नियम फॉलो करोगे उतना ज्यादा आपका bond strong होगा और सब कुछ अच्छा भी होगा ठीक है लेकिन यह आपके manifestation पर भी depend करता है कितनी positive energy के साथ आप सारे काम करोगे यह depend करता है इस पर चलो यहाँ से देखता है don't let your past hold you back past में मज जियो और present में action लो future के बारे में planning करो be bold and make the first move time for healing यह month healing के लिए बहुत अच्छा है surrender कर दो वो सारी negativity जो आपको परिशान करती है साथ में अपनी healing पर focus रखे ठीक है अपने manifestation पर focus रखे bold बनिए कि yes जो आप manifest कर रहे है वो आपको मिलकर ही रहेगा और past की चीजों को let go करना शुरू कर दो ठीक है जितना लादा let go करोगे उतना अच्छा रहेगा यहां से देखते है starseeds कार्ड से यहां से क्या आता है आपके लिए oh wow we have two cards light और love अपने आप आप आगए यह cards दोनों और यहां से truth का card है light it is time to reveal your radiant light to the world यह जो light का card है ना अच्छा हम इस पे एक बर picture भी देखते हैं वाव कितना beautiful है ना और देखो कितना बड़ा star है बाकि छोटे-छोटे star है love में भी हमें एक बड़ा star और एक छोटा star देख रहा हूं कितनी positive energy देख रहे हैं इस card में और truth में भी बहुत सुन्दर energy है green blue color white color pink color का combination है बहुत सुन्दर card है okay तो यह जो light का card है ना यह तो यही बता रहा है कि आप अपने inner inner light अपने inner work पर जादा focus करो so your soul will grow differently एक अलगी तरीके से वो glow करेगी and love live your truth and share the love that is in your soul अपने अंदर की अच्छाईयों को जानने की कोशिश करो अपनी real soul से मिलने की कोशिश करो ठीक है हर एक soul बहुत unique है अपने आप में और अपनी अपनी एक supernatural power हो थे उसको recognize करो guys okay so that you will find the way to reach um to reach your destiny see your light know your power have the courage to walk through true such bolo such ka sadho जितना true रहोगे उतना divine will come close to you आपकी पास आएंगे ठीक है so see the light know your power and have the courage to walk through true true self best self होती है true soul best soul होती है तो सोल आपकी जितनी सच्ची है अच्छी है तो उतना जदा divine आपकी help करेंगे आपके purpose में तो यह कुछ next होने वाला है I hope यह जो next होने वाला यह guidance ही जो reading में आपको मिली है यह आपको next action लेने में बहुत मदद करेंगी और आप काफी अच्छा पील करेंगे इस वीडियो को देखकर तो अभी के लिए बस इतना है guys bye bye take care झाले